हाँ जैसे के आप लोग जानते हो के हम आज लाहूती मेले में हैं और हमारे साथ एक बहुत अच्छी परस्नालिटी है वहाई बख्ष जिनको वहाई अलड़ फकीर भी कहा जाता है तो साही इता बुधायों हिते कियां चंठियों तांके कियां प्यों लगे अईता चाहा करण बारायों सांके चाप दैन्वारायों बिस्मिल्हारा महानरीमा सांके लाहूती मेले इन्वाइट कह वहाई है अच्छी सूफी कलाम बुधाइदासी सूफी कलाम अमन जो पैगामा है थोड़ी तेर गपो इंशालावरी ने स्टेज ते सबनी आडिनस जेकायान उनके पैगाम भी हूं तो आई सेंद शकाफत कल्चर जेके सांजी पहचाना उनिके भी उजागर करें तो आए ताके मानू डिसन बुधन आए खुष्टियन आई अमन जो पैगाम लिए अन्चाइन था जो को सांजो आसा पूरी थी वहिया अच्छा ता सर के लागे तो तो जेक पैगाम जो आ सेंद आ से महापत जो मैसेघंद आ से वार्णी झाल टे Гलाम जो से जीए सु पैगां जो मैसिए अन्मन अचाइन नोगया लिख यज नो जो आटिए ल को आठीजों पह्दिन नौ तो आए पांगराही नो अच्छार जिजक मों श्म् जडिन पैगाम के परचाहरत मैं पूरो पूरो बज़ कोशिच कनासी सब्सude मेटुप के हमेर में मुडममें में इसल्टी जडिक्त है लगोती को लिएस्ताइश अब भी बाया से में वेच्छ परेवें इस एक में आपने हो जोड़ किया पिल आप पिल विए K избण है जोड है जोड एक आपने जोड़ को बझाए में आपने क्या है विछ आप एंग स्वैंग ह्या ग्रोड धर स्वैंग करें के लिए करें नहीं है यहां फिर रजल डिए विए दिए फिर फिर पीड़ी इनकिट भी एक इसान भी अगला विट्कम भज्जर है विट्कम को सब्सक्राइब हो कि अगला विट्कम्स समझ ने कि यार हमें खड़ होना पड़े का एक उस्य की लिए तुर तो काम भी आपगा एलोस है वाहत ही परफिंग जान संघ is आजा एक परसंच हुआ एक नियुक्ता स्वेवाँ जान सब्सक्राइब मोजिए एक जर्माइब है रुक जान धर करने हम प्रफिंग के बड़ाई इसके साहँ है तरहा है यह नहीं है प्रफिंग करेंगा टोफिंग करेंगा ध्यां ए आप बहुत सारी आडियंस मेट करने वाले हैं और जामशुरो को रॉक करवाने वाले हैं वाट यू प्लैनिंग बहुत हैं और वाइब बहुत अच्छी हैं सबसे अच्छी कि मैं तो खासवा पर फर्स्टाइम जहूं जामशुरो में आया हूं तो उमीद है के बड़ा खुबसूरा सा वाइब बनावा है चार-पांच जाम वगरा कर रहे हैं तो जो सोच रहे हैं इन्शाला वैसे ही होगा हमारे साथ तो आज रात को नौवजे सावंज अफ फलाशी की जो है आज हमारी परफॉरमेंस है तो मैं क्रेड़िट देता हूं सैफसे में जो को खास्तों पे इतना बड़ा एवंट कराना कोई इतना असान चीज नहीं होती है और सेक्यूरिटी वगरा सब हम लोग अप्रेट देख थे पेस्बूक के अंदर हैं तो मजा ने वाला है मेरा अखला कुछिण आप से यह है कि बींग एज इन बैंड आप क्या सोचते है कि आपको कितना परस्विंट हैं से एक्साइटमेंट हैं हैदरबाद की योद इस्पेशली जामशुरों की योद से कितना जो एक्साइटमेंट का रेशो नज़र आरा है एक्सपेक्ट कर र यहां पे गाने का प्लस पर्फॉर्म करने का मज़ा आता है क्योंकि आपके साथ जोएन पुब्लिक इन्वाल्व हो जाती है Okay, so we are with Samar Khan, the mountain biker. She will tell us about herself a little bit more and her sessions. So I promote adventure sports from last four years and this year I'm talking about my recent expedition which was cycling attempt on Kilimanjaro and plus my documentary's screening is there tomorrow. So I have like two sessions and today I was like interacting and meeting with people, with artists, with musicians from across Pakistan and from Nepal. So I'm really loving this event because this is very vibrant and it's not only about entertainment but it's also you know grooming and counselling and educating people about women rights and about our basic issues. Okay, so we assume that you have came here for the first time in Sindh. So what motivated you here to come to Lahoudi? I was really looking forward to try all the Sindhi food, to listen to their music and to explore the culture because that's what you know travelling brings you. So that's why you know I take with my bike and I just ride across Pakistan to explore people and you know to know more about our country and ourselves. Did you try biking here? No, I wish I'm really missing my bike but I'm looking forward to show my journey tomorrow inshallah so I hope you like it. Welcome to Fida all from Rome and Fida how you're feeling here in Lahoudi especially at Jamshoro? I'm so happy to be there. Yeah, I'm so happy to be here and for me it's the first time here in Lahoudi Melo. It's the second time in Jamshoro, it's the second time in Pakistan and I can say that I love this country. Fida can you have some words or something as you are vocalist so can you have some words in your native language like you belong from Italian language so can we listen from you that? You want me to speak in Italian? Yes. Okay. I'm so happy to be here and I really love this country and I believe that it can really be a magical place like it is now, but it will become even more. So she recorded the same in Italian and how Fida you find the youth over here at Jamshoro? How do you find the youth? I can feel, I can see that things are going to change so much in this country. This is a young country and you can do whatever you want if you empower women, if you empower the arts like this place is telling us in this moment. So you can be a great country, you are a great country, but you can be a great country for youth in the future. Just letting things changing like it's already. Here we welcome our Sittal player from Pakistan, Vakas Hussain. Vakas, how do you feel to be here? It's always great to be here. Last time I came here, I came here especially to see Karachi. I came here especially to see Karachi. If you want to perform or not, I need to come here and I feel very good. Especially here, the crowd energy we get. The performers value us and we get our expectations from our expectations. It's very good. I feel very good. How do you feel to be here, how do you feel to be here? Where do you feel to be here and your motivation from the sitar playing and your grip? Like I have heard from Pakistan, you are renowned sitar player. So I am the renowned sitar player of Pakistan. What was your motivation? Actually, I belong to the music family and my father is one of the renowned sitar player in Pakistan. So I just got a music from my family. And in Lahouti, when I came here, I performed with my band with Sounds of Kalachi. Okay, this is Electronic Diary and you are live on the YouTube channel of Electronic Diary. We are backstage at Lahouti Live 2019. This is the fourth edition. Which is your favourite brand-news how far you have been there. But, this is just beginning. It is just beginning. Rats till here is performance of the night. There are many artists from Pakistan and Pakistan. I had heard from this here, sometimes. Some years ago, you listened again, that there was a person who said that never forget the days unto the nights. But now what happens? It is that we are just sitting here. Everyone asks, the Japanese and Japanese. We are also famous in Lahouti Mailoway. अश्वालेकम सर्फ, ठीक है खालियसे है? I'm fine, thank you. Tell us about something about you first, आजकल कहा है आप और आपके फैन्स, आप मुजिक, कहा सीन चल रहे हैं? बस अब लाइब जो हो जारे उसमें चेंजे आते रहते हैं तो फिलाल I moved to Jamshoro 4 years back अब तकरीब एक साल के अंदर अंदर वापस करा जी move करेंगे हम लेकिन यह के अभी I was working on a new album, जो के complete हो चुका है और इंशाला है within a month or so release कर देंगे तो हमें album के बार में भी थोड़ा सा पूछेंगे लेकिन इससे पहले हम आते हैं अज के इवन के बारे में उसके subject or topic के बारे में कि जो इस event का specific reason है तो जानते हैं कि क्या impact है सर इससरा की event का specifically और इस topic को लेकर इस event को सजाया गया है How do you feel कि इतना impact है अचा लाहूती मेला तो मरी खार में काफी अस्ता से हो रहा है और this is the fourth इस event में मैं first time अभी आया हूँ मेरे सारे friends आया है तो इससे मिलने भी और देखने भी कि इवेंट क्या है किस पे बेस किया हुआ है सब चीजें लेकिन हाँ यह जो सवाल है कि कि ऐसे events होने चाहिए यह नहीं होने चाहिए यही मकसद होता है मैं यह कहूंगा कि ऐसे platform जो होने जरूरी हैं बहुत लाजमी हैं क्योंकि नहीं musicians आने में देखने हैं इतने सारे youngsters आ चाहिए और बहुत अच्छे अच्छे हैं पहले तो हमें इतने मौकष नहीं थे नहीं इंटरनेट इतना available था जब मैंने साट किया हैं लेकिन अब तो हर चीज अवेलिबल है सीखना भी बहुत असान हो गया है और सिखाने वाली बहुत हो गया है तो आइ तिंक इस तरह के इवेंट्स अच्छे platform साबित होता है क्योंकि प्लाटफॉर्म होंगे तो इंडस्ट्री ग्रोगे एगे अगे थिस लवली के यह प्लाटफॉर्म अवेलिबल है हैं अब एक और यार दाष्ट शहजाद भाई को भी और हमारे सारे वीवर्स को के वंस अपान अपान आइम जोश एफम नाइट शॉरी सचल फम बनोफाइव का सचार गलक्सी प्रोग्राम था और मैं ही साकी बब्रो था यही शहजाद भाई था मैं बुड़ा हो गया दाड़ी आगी लेकिन माशा देवे हैं मैं इंटर्वी मैं एक अंडर्ट किया था शहजाद भाई था सचल बनोफाइव के स्टूडियो में और अगिस टूसाओजन सिक्स फाइव शायद उसे भी एक सार अरीब करीब होगा अचा अब यह बात जब आपने अल्बम की किए अपने म्यूजिक की किए तो आपके फैंस यकिन जानना चाहेंगे तो ठोड़ा सा मजीद इनसाइट क्या उसमें म्यूजिक के जानरा किया जिनको आप अब लारे हैं इतने अवसे बाद लिरिसिस्ट्स कॉन हैं कमपोजिशन किसकी हैं थोड़ा सबने अल्बम के बारे बताईए तो फैंसमें मेरा मैंने ही लिखे में दो तीन ऐसे हैं जो किसी और किसी हैं और फ्लेवर वही होगा जैसे तारो भरी रात है बस जुई है और गिटार इस दफ़ा मैं खुद प्ले कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारी लोगों को नहीं बता कि मैं गिटारिस भी हूं जुमले मेरा अल्बम था उसमें मैं अपने कितास डालेवे थे ट्राक्स लेकिन हुआ है कि जब नबील चिस्ती आया था तो उनको इंट्रिक्शन की जरुवती तो मैंने फिर अट्राक्स अटा कि उनको क्या आप प्ले करो ताकि इंड़स्ट्री में इन हो सके अम बस यह है तो इंशाला सून हमें इंतजार रहेगा आपके फैंस को इंतजार रहेगा थैंक यू फो जॉइनिंग अस तो जनाब लेक्ट्रानिक डाइरी और बेक्स्टेज हमें अभी मजीद क्या हैपनिंग्स होने वाली है कितने आर्टिस्ट लाइनप हैं सारी जब चीजें आपको जानने के लिए हमारे साथ तून रहना है और देखते रहना है एलेक्ट्रानिक डाइरी और यूट्यूब से तूने